ये उस साड़ी से ममता इतने सब के बाद भी कुछ नहीं बोलती मेरी बेटी की बेज़ती हो गई मैं बिल्कुल बरदाश नहीं कर सकता ये मैं नहीं चाहता कि मेरी बेटी से कोई भी ज्यादा सुन्दर लगे पूरे कॉलेज में जी वो पढ़ने में तारा बिल्कुल अच्छी नहीं है उसकी पढ़ाई पर आप ध्यान दीजे न अच्छो अब तुम मुझे बताओगी कि मुझे किस पर ध्यान देना और किस पर नहीं रमेश जैसा ही ये वाक्य पूरा करता है ममता की बेटी और पती उस पर जोर जोर से हस्ते है अरे ठीक है ना पता ही नहीं चला कि कैसे वक्त इतना बीट गया अरे कैसे पता चलेगा मां हम लोगों की पीछे जो तू बैताल की तरद चिपकी रहती थी तुझे कैसे वक्त का पता चलता ममता को पहले सास ससूर फिर पती और बच्चों की तरफ से इस तरीकी की बाते सुनकर उसका मन बहुत दुखी रहता था एक दिन सुनो ना बहुत दिनों से कमर के नीचे बहुत दर्द रहता है कल मैंने देखा तो एक फोड़ा था अरे ममता एक बार अपने पती से बात करो वो तुम्हारा फोड़ा डॉक्टर को दिखा देंगे अरे नहीं नहीं वो तो गुस्सा हो जाएंगी अरे क्यों गुस्सा हो जाएंगे तुमको दर्द है हाँ लेकिन वो यही बोलेंगी कि ओफिस जाओ या फिर तुम्हें लेकर डॉक्टर की पास तो बेटे से ही बात कर ले अरे वो तो मैं कर लूँ लेकिन फोड़ा है ऐसी जगह की उसे बताते मुझे शर्म आएगी लेकिन कुछ ना कुछ तो करना जरूरी है ना ऐसे कब तक फोड़े के दर्द से तड़पती रहेगी अब तु सोच रहे हूं कि इनसे बात करी लूँ वना दर्द के मारे कहीं मर न जाओ लेकिन शाम को ममता क्या किया तुमने आज खाने के डिबे में कैसा खाना दिया था दाल खराब हो गई थी कब की थी दाल तुम मैंने सुबह ही बनाई थी खराब कैसे हो गई अच्छ सुनिये ना मुझे कहना है कि ममता जो पती से अपनी परेशानी बताने वाली थी, वो अब ये सोचने लगती है कि कल से पती को खाने में क्या दे अगले दिन ममता ठकी ठकी सी हालत में आप लोगों के लिए नाश्टा बना दिया है, खाना बनाने की हिम्मत नहीं है आज तो रात भर सोकर ठक गई है न, इसलिए तो खाना नहीं बना सकती हिम्मत नहीं हो रही है, मैं बस सोने जा रही हूँ बस मैडम को सोने का बोल दो फिर देखो कैसे सोती रहती है मा फिर वही पराटा सबजी अरे हमारे साथ के दोस्त एक से बढ़कर एक नाश्टा काना लेकर आते हैं आप तो बस सबी घर से निकल जाते हैं लेकिन जब शाम को बेटा घर आता है तो घर में अंधेरा रहता है बेटा लाइट चलाता है क्या मा तुम्हारा भी जवाब नहीं है बिजली का बिल बचाने के लिए वो बोली रहा होता है कि सामने मा जमीन पर लेटी मिलती है उसके पास जाता है अरे मा क्या हो गया मा तभी वहाँ पड़ो सनाती है अरे बेटा तुम्हारी मा के पैर के पास एक फोड़ा है जिसके कारण ये लगातार कमजोर होती जा रही थी मैंने उसे पहले ही कहा था कि घर में बता दो लेकिन तुम्हारी मा किसी को तंग करना नहीं चाहती थी तभी वहाँ डॉक्टर आ जाता है अरे इनके ओर्गन में दिखता है कोई बात है जो इनके मन में खटक रही है आरा नई नई इसके मन में कोई बात नहीं है कोई काम है नहीं न, इसके पास, सारा दिन बस घर में ही रहती है देखिए, मैं तो यह नहीं जानता, लेकिन हाँ, इनके मन में हमेशा कोई बात रह जाती होगी इसलिए उनकी यह अहलत है, अगर आप समय सर्ण नहीं ले आते हैं, तो हो सकता था कि अरे नहीं नहीं डक्टर साब, हम पूरी कोशिश करेंगे कि वो ठीक हो जाए हम लोगों ने अपनी ही परिशानी मा के सामने रखी लेकिन किसी ने मा के दिक्कत को जानने की कोशिश तक नहीं की हाँ, मैंने भी ममता को हमेशा घरेलू जरूरत से ज्यादा काम का नहीं सोचा था ममता को होश आता है और वो खुद को अपने बैडरूम में देखती है वो उटने की कोशिश करती है कि मा अब आप नहीं उठेंगी हम लोग है ना, हम लोग आपको पूरी तरह से खुश रखनी की कोशिश करेंगे